साल 2018 से आगे बढ़ते हुए शेरी इकबाल स्याल कोड तरक्की की मनाजल तेकार रहा है। बन्यादी अठाचे की अपग्रिटेशन, सडको की तामीर और तजीनो अराइश, साफ पानी की रुसाई को जिकीनी बनाना और सेवरिज के जदीद नजाम का क्याम शामिल है। इन आहम मनसूबों की तक्मील के अमल को तेज तर बनाने के लिए 2021 में स्याल कोड डिवेलिप्मेंट अथॉरिटी का क्याम नोटिफिकेशन के जरीए अमल में लाया गया। जबके इस दफ्तर का बकाइदा इफ्तता अक्तूबर 2022 में किया गया जो इसकी ऑपरेशनल सरगर्मियों के आगास की अलामत है। अथॉरिटी का क्याम जामय शहरी मनसूबा बंदी और बन्यादी धांचे की तरकी के जरीए स्याल कोड के रहाइशियों के मैयारे जिंदगी को बढ़ाने के अजम की अकासी करता है। अथॉरिटी ने ना सिर्फ शहर की जरूरियात को पूरा करने में फाल करदार अदा किया बलके कम्यूनिटी के फाइदे के लिए शफाफियत और पाइदार तरकी के अजम को भी उजागर किया। स्याल कोट को तामीरो तरकी के इस सफर पे गामजन रखने के लिए आठ फरवरी को एनने 71 में बेबी कौट पर मौर लगा कर रिहाना डार को कम्याब करवाएं ताके तरकी का ये सिलसला जारी रहे। तब भी था आज भी है। सबसे पहले स्याल कोट